डाक्टरों के साथ बीमारों के इलाज में पूरा सयोग करने वाली नर्सों की करोना महामारी से पीडित लोगों के इलाज में भी बड़ी एहम भूम कर रही है नर्सों के साहस और उनके सराहनी योगदान के लिए 12 मई को मनाया जाता है इंटरनेशनल नर्सेस दे आपको बता दे कि नर्सेस की योगदान को याद करने और उनके प्रति सम्मान प्रिकट करने के लिए हर साल 12 माई को इंटरनेशनल नर्सेस जे मनाया जाता है जन्वरी 1974 में इसे अंतरराश्टी दिवस के तौर पर मनाने की घोशना हुई थी आधुनिक नर्सिंग की संस्थापक फ्लोरेंस नाइटेंगेल के जन्वरी दिन को ही अंतरराशी नर्स दिवस के तौर पर मनाया जाता है डाक्टरों के साथ बीमारों के इलाज में पूरा सयोग करने वाली नर्सों की करोना महमारी से पीडित लोगों के इलाज में भी एहम भूमिका रही है नर्सों के साहस और उनके सरानी योगदान कारियों के लिए सम्मान जताने के लिए ये डे सेलिब्रेट किया जाता है इसी कड़ी में रिवा के विध्यांचल नर्सिंग कॉलेज में दीप प्रज्जोलेत कर कारिक्रम की शुरुआत की गई तत्पश्चाथ संगोष्टी कारिक्रम आयोजित किया गया इसके बाद के काट कर नर्सेस डे मनाया गया एवां सभी ने एक दूसरे को बढ़ाई दी प्रस्तोत है प्राप जानकारी के अन्स यह पन क्या किस कारकम को आयोजित कर रही है यह हम नर्सेस डे सलिब्रेट करते हैं और हम ऐस प्राप प्राउड तो बिया नर्स अन्स प्रोफेशन को प्रमोट करने के लिए और नर्सेस का था रोल है हमारी सुसाइटि में उनको चीजों के बार में लोगों को बताने के लिए हम यह सारे प्रोग्राम और्गनाइज करते हैं आज हम लोग नर्सेस्टेइ सेलिबरेट कर रहे हैं, आज इंटरनेस्टनल नर्सेस्टेइ सेलिबरेट कर रहे हैं, त्योंकि इस दिन हमारे नर्सेस की उपत्ती हुई थी, तो फ्लोरेंस नाइटेंगल ने किस तरीके से नर्सिंग की उपत्ती की थी, उन्हीं की वज़े से आज हमारी सोसाइटी में जिस तरीके से हमारे नर्सेज और हमारे स्टुरेंट्स को अंडोग प्रमोट कर रहे हैं इस तरीके से हम एक वेल और हल्दी सोसाइटी बना सकें इस तरीके से हम एक हल्दी सोसाइटी बना सकें और उन्हीं की वज़े से आज ये नर्सेज की देन है हमारा क्या Contributional Society में ये लोगों को हम बताना चाहते हैं बीइंग अनर्स हमारी क्या इस तरीके से लोगों को कितना डेडिकेशन दे कर प्लेयर देते हैं इसलिए हम लोग नर्सिस को सब्टेट गादे हैं सुबना मेडम आपको